खबर सतना से है जहां परस्मनिया मार्ग पर रामपूर पहार में दर्थनार्थियों से भरे एक वाहन के पलट जाने से 14 यात्री घायल हो गया है घायलों में से दो की हलत गंभीर बताई जाती है घायलों को मैहर सिविल इस्पताल में भरती कराया गया है जानकारी के मुताबिक मैहर परस्मनिया मार्ग पर रामपूर पाठा के पास घाट पर दर्थनार्थियों से भरा वाहन नमबर 407 सोंबार की राद बेकाबू होकर पलट गया था इस हासे में महिलाओं और बच्चों समय 14 लोग घायल हुई है हासे के बाद वहां से गुजर रहे लोगों और अस्थानी ने दुरगटना का सिकार हुए लोगों की मदद की और पुलिस को सूचना दे थी पुलिस ने मौके पर पहुँचकर घायलों को इलाज के लिए सिविल अस्पताल मैहर भेजा है अस्डियोपी मैहर लोकेश डावर भी घायलों को देखने और उनकी इलाज के बारे में जानकारी लेने देर राज सिविल अस्पताल पहुच गया है घायलों ने बताया कि 25 लोक सतना से धार्मिक यात्रा पर निकले थे वे सतना से दुरेहा चुनहा परस्मन्या आदिदेव अस्थानों में दर्सन पूजन करते हुए मासारदा के दर्सन करने मैहर जा रहे थे तभी रामपूर पहाड पर सामने से आ रही एक बाइक को बचाने के लिए ड्राइवर ने जब ब्रेक लगाया तो पूरा पैडल अंदर चला गया लेकिन वाहन नहीं रुका ब्रेक फेल होते ही ड्राइवर चिलाया जिसके बाद सभी की होस उड़ गया इसी भी चालक के नियंतरन से बाहर होकर वाहन पलट गया था किसलों कि अपलोग थे बाद सेके के लोग थे आपलोग थे लोग